हेलो गाइस, आज का Video बहुत ही ज़्यादा कमाल का होने वाला है। गाइस आज के इस Video में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप tiki app के लिए इस तरह से shayari status Video kaise bna सकते हैं। दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा कि Instagram reels पर अभी ये वाला shayari status बहुत ही ज़्यादा वायरल चल रहा है। तो दोस्तों अगर आप लोग tiki app पर इस तरह का status Video डालेंगे तो आपका Video ज़रूर यहाँ पर वायरल हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों Video को शुरू करते हैं। दोस्तों आपको इस तरह से shayari status Video बनाने के लिए आपको एक ऐप की ज़रूरत पड़ने वाली है जिसका नाम है Alight Motion। तो आपको Alight Motion App की लिंक इस Video को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो आपको लिंक पर क्लिक करके Alight Motion App को डाउनलोड करना है। डाउनलोड होने के बाद Alight Motion App को ओपन करना है। ओपन करते ही गाइस आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो आपको नीचे एक ऑप्शन मिल रहा है प्लस वाला, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद यहाँ से गाइस आपको नाइन रेशो सिक्सटी की साइज को सिलेक्ट करना है और यहाँ पर गाइस आपको नीचे में ब्लैक बैकग्राउंड को सिलेक्ट कर लेना है। आपको नीचे एक ऑप्शन मिल रहा है क्रिएट प्रोजेक्ट, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही गाइस आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो आपको नीचे एक ऑप्शन मिल रहा है प्लस वाला, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद आपको इमेज एंड Video पर क्लिक करना है, व्यू वाल पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके मोबाइल के फोल्डर ओपन हो जाएंगे। यहाँ से गाइस आपको उस फोटो के वॉलपेपर को सिलेक्ट करना है जिस पर भी आप Video को बनाना चाहते हैं। तो यहाँ पर गाइस हम इस वॉलपेपर को सिलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्ट करने के लिए आपको नीचे का ऑप्शन मिला है प्लस वाला, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही गाइस आपकी फोटो Alight Motion App में ऐड हो जाएगी। आप देख सकते हैं गाइस आपको दोनों उंगलियों की मदद से इस वॉलपेपर को अच्छे तरह से सेट करना है। इस तरह से वॉलपेपर अच्छे तरह से जूम करके सेट करना है। सेट होने के बाद गाइस आपको नीचे का ऑप्शन मिल रहा है इफेक्ट वाला, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद आपको ऐड इफेक्ट पर क्लिक करना है। यहाँ से गाइस आपको सैचुरेशन एंड वाइब्रेंस यहाँ पर आपको सर्च करना है। तो आप देख सकते हैं आपको फर्स्ट में सैचुरेशन एंड वाइब्रेंस वाला इफेक्ट देखने को मिल जाएगा। आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद यहाँ पर आपको क्लिक करना है। गाइस आपको सैचुरेशन को इस तरह से राइट साइड में स्क्रॉल करना है, इस तरह से आपको स्क्रॉल करना है। तो गाइस आप देख सकते हैं वॉलपेपर का कलर है जो चेंज हो गया है। इस तरह से आपको वॉलपेपर के कलर को चेंज करना है। यहाँ पर आपको क्लिक करना है। अब गाइस आपको प्लस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर गाइस आपको एक रेक्टेंगल को सिलेक्ट करना है। इस तरह से आपको रेक्टेंगल को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट होने के बाद आपको इसको खींचकर फुल स्क्रीन में इस तरह से लगा लेना है। यहाँ से गाइस आपको नीचे का ऑप्शन मिल रहा है कलर, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ से गाइस आपको इस तरह से इस लाइन को इस तरह से कर देना है।
गाइस जैसे मैं कर रहा हूँ इस तरह से आपको भी इस लाइन को इस तरह से लगा देना है। यहाँ पर गाइस आपको नीचे ब्लैक वाले पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद यहाँ पर आपको क्लिक करना है और इस तरह से आपको इसकी लाइन को नीचे साइड में कर देना है। इस तरह से आपको इसकी लाइन को नीचे साइड में कर देना है। तो आप देख सकते हैं हमारे वॉलपेपर पर वाइट बैकग्राउंड आ चुका है। अब गाइस आप इसको अच्छे तरह से एडजस्ट कर सकते हैं। इस तरह से आप जितना भी इसमें वाइट बैकग्राउंड लगाना चाहते हैं आप इसको अच्छे से एडजस्ट कर सकते हैं। तो हम इस वॉलपेपर में इतना वाइट बैकग्राउंड लगाएंगे। तो गाइस आप देख सकते हैं हमारे वॉलपेपर में वाइट बैकग्राउंड लग चुका है। यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद आपको प्लस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ से गाइस आपको इमेज एंड Video पर क्लिक करना है, व्यू वाले पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके मोबाइल के फोल्डर ओपन हो जाएंगे। यहाँ से गाइस आपको इसमें एक shayari पीएनजी लेटर को इसमें सेलेक्ट करना है। गाइस इस Video को बनाने में जो भी इमेज, Video और साउंड यूज होंगे आपको उन सभी का लिंक इस Video को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आपको लिंक पर क्लिक करके इमेज, Video और साउंड को डाउनलोड कर लेना है। इस तरह से आपको इस shayari को यहाँ पर सिलेक्ट करना है। नीचे एक ऑप्शन मिल रहा है प्लस वाला, इस पर आपको क्लिक करना है। इस तरह से गाइस आपको shayari को वॉलपेपर में सेट करना है। आपको इस shayari की लिंक इस Video को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो आपको लिंक पर क्लिक करके इस shayari को डाउनलोड कर लेना है। इस तरह से आपको अच्छे से वॉलपेपर में सेट करना है। सेट होने के बाद गाइस आपको यहाँ पर क्लिक करना है। गाइस आपको नीचे का ऑप्शन मिल रहा है प्लस वाला, इस पर आपको क्लिक करना है। इमेज एंड Video पर क्लिक करना है, व्यू वाल पर क्लिक करना है। यहाँ से आपको एक Video को इसमें सेलेक्ट करना है, इस वाली Video को इसमें सेलेक्ट करना है। सिलेक्ट होने के बाद आपको नीचे का ऑप्शन मिल रहा है प्लस वाला, इस पर आपको क्लिक करना है। गाइस हम इस Video के साउंड को अपनी Video पर लगाएंगे, तो आपको इस Video का साउंड निकालने के लिए आपको ऊपर एक ऑप्शन मिल रहा है थ्री डॉट वाला, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद आपको नीचे एक ऑप्शन मिल रहा है एस्ट्रिक ऑडियो, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही गाइस इस Video का साउंड निकल कर आ जाएगा, आप देख सकते हैं। अब गाइस आपको इस Video को डिलीट करना है, Video पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद आपको ऊपर एक ऑप्शन मिल रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही गाइस Video डिलीट हो जाएगी। आप देख सकते हैं हमारी Video में साउंड लग चुका है। तो गाइस आप देख सकते हैं हमारी Video अभी कुछ इस तरह से यहाँ पर एडिट हो चुकी है। आपको साउंड की लेयर के बराबर सभी लेयर को करना है, तो आपको वॉलपेपर की लेयर पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद आपको एंड में जाना है, इस तरह से यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपकी वॉलपेपर की लेयर लंबी हो जाएगी। इस तरह से गाइस आपको सभी लेयर को पाँच पाँच सेकंड तक लंबा कर देना है। आपको लेयर पर क्लिक करना है, क्लिक होने के बाद एंड में जाना है और यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। इस तरह से आपको सभी लेयर को पाँच सेकंड तक लंबा कर देना है, इस तरह से। अब गाइस आपको नीचे एक ऑप्शन मिल रहा है प्लस वाला, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद इमेज एंड Video पर क्लिक करना है, व्यू वाले पर क्लिक करना है। यहाँ से गाइस आपको इसमें एक पार्टिकल इफेक्ट Video को सिलेक्ट करना है। इस तरह से गाइस आपको पार्टिकल इफेक्ट Video को सिलेक्ट करना है। नीचे एक ऑप्शन मिल रहा है प्लस वाला, इस पर आपको क्लिक करना है।
आपको नीचे एक ऑप्शन मिल रहा है ब्लेंडिंग एंड ओपेसिटी, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद आपको लाइटन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। नीचे एक ऑप्शन मिल रहा है स्क्रीन, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही गाइस आपकी इफेक्ट वीडियो इस तरह से लग जाएगी, आप देख सकते हैं। तो गाइस आप देख सकते हैं हमारी वीडियो कितने अमेजिंग तरह से यहाँ पर एडिट हो चुकी है। अब गाइस आपको इस वीडियो को डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के लिए आपको ऊपर एक ऑप्शन मिल रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद आपको वीडियो वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद यहाँ से गाइस आपको इस वीडियो की क्वालिटी को सिलेक्ट करना है। तो इसको हम दस सौ अस्सी पी की क्वालिटी में इसको डाउनलोड करेंगे। आपको नीचे एक ऑप्शन मिल रहा है एक्सपोर्ट, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही गाइस आपकी वीडियो डाउनलोड होने लगी। तो गाइस आप इसी तरह से अपनी फोटो लगाकर या किसी वॉलपेपर को लगाकर tiki app के लिए shayari status Video बना सकते हैं। गाइस अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।